नमस्कार दोस्तों, Upadhyay Learning Concepts में आपका स्वागत है। आज BASIC CALCULATION की पार्ट टू है और जहां से मैंने कल छोड़ा था वह वहीं से शुरू करूंगा। बोर्ड पे कि आज ऐसी संख्याओं के वर्ग की बात करेंगे जिनके इकाई का अंक पाँच है। ठीक है, इकाई का अंक पाँच है जैसे, तो देखिए मैंने कुछ एग्जाम्पल्स आपके सामने लिखे हैं जिनमें इकाई का अंक पाँच है। वो है पच्चीस का, पैंसठ का स्क्वायर, फोर्टी फाइव का, वन नाइन्टी फाइव का, वन फिफ्टी फाइव का, टू फिफ्टी फाइव का, वन हंड्रेड फिफ्टीन का, वन ज़ीरो फाइव का, नाइन्टी फाइव का, सेवेंटी फाइव का। बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं। हमने इस चीज़ में किस बात पे फोकस किया है कि यूनिट प्लेस मेरा फाइव है। अब देखिए कितना आसानी से सॉल्व हो जाएगा। यहाँ फाइव का फाइव में मल्टीप्लाई किया ट्वेंटी फाइव आया, टू का एक ज़्यादा में करो, टू का टू में मत करो, एक बढ़ा करके करो, यानी मैं यहाँ ब्रैकेट में लिख देता हूँ टू इंटू थ्री करना है, तो ये कितना आ गया सिक्स, यही तो मेरा आंसर था। फाइव का फाइव में किया तो ट्वेंटी फाइव, सिक्स का एक बढ़ा करके करो, सेवन में करो तो सिक्स सेवन जा फोर्टी टू, फाइव का फाइव में किया ट्वेंटी फाइव, फोर का बढ़ा करके करो, कितने में करोगे फाइव में, तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी। अभी ये जो लेंथ ही है इनको मैं बाद में बताता हूँ, दोबारा लिखवाता हूँ, छोटे छोटे पहले देख लेते हैं। फाइव का फाइव में किया कितना आया ट्वेंटी फाइव, सेवन का एक ज़्यादा में करो, सात में मत करो, आठ में करो, जब आठ में करोगे तो कितना हो जाएगा ये फिफ्टी सिक्स। फाइव का फाइव में किया तो ट्वेंटी फाइव ही आया, नाइन का टेन में कर दो, जब नाइन का टेन में करोगे तो कितना आ जाएगा नाइन्टी। फाइव का फाइव में किया ट्वेंटी फाइव, टेन का आप इलेवन में किया तो कितना आ गया एक सौ दस। ठीक है, यहाँ तक आप पहले इन इन एग्जाम्पल्स को देखो, इसके बाद में मैं कुछ रफ वर्क आपको कराता हूँ और तब इन्हें मैं सॉल्व करवाऊंगा। ठीक है, एक बार नोट कर लीजिए। तो एग्जाम्पल जो वो किए हैं, कुछ रह गए थे साइड वाले, वो मैंने यहाँ नोट कर लिए हैं, यहाँ पर इनको अब सॉल्व करते हैं। ठीक है, आप फाइव का फाइव में करोगे तो ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ठीक है, लेकिन पंद्रह का मल्टीप्लाई आपको सोलह में करना है। अब या तो हम वही एक बेसिक तरीके से पंद्रह का मल्टीप्लाई सोलह में करें, अगर हमने ऐसा किया तो कोई टाइम नहीं बचाया। ठीक है, तो हमें क्या करना है, पंद्रह का मल्टीप्लाई सोलह में करना है। देखो एक एक स्टेप लिख के बता रहा हूँ, ये मेंटली स्टेप हैं जो आपको माइंड में सॉल्व करने हैं। अब फिफ्टीन को आप मल्टीप्लाई सिक्सटीन में ना करके फिफ्टीन प्लस वन कर लीजिए, तो अब यहाँ पे जब आप इसका मल्टीप्लाई करोगे तो देखो ये 15 का मल्टीप्लाई 15 में होगा तो ये 15 का स्क्वायर हो जाएगा प्लस के 15। इससे हमें एक बात समझ में आई कि अगर मैं एक नंबर ज़्यादा में मल्टीप्लाई करता हूँ तो मैं उस नंबर का स्क्वायर कर दूं और उस स्क्वायर में उतना ही ऐड कर दूं तो एक नंबर आगे मुझे मल्टीप्लाई हो जाता है। आप चाहें तो अलग-अलग कर लें, लेकिन मेरा मानना यह है कि आपने अलग जाके लिख के किया मल्टीप्लाई तो फिर आपने कुछ समय नहीं बचाया। बात समझ में आई? तो 15 का स्क्वायर प्लस 15 आपको करना है। 15 का स्क्वायर कितना हो गया? 225। अब आपने इसमें 15 ऐड किया, 225 प्लस 15 240। तो आपने यहाँ पे क्या कर दिया, ये सीधे सीधे 240 कर दिया। ठीक है, ये रफ वर्क मैं आपको इस वजह से बता रहा हूँ ताकि आप सीख सको। मुझे डायरेक्ट पता है कि 19 का मैं 20 में करूंगा 380 आ जाएगा, 25 का मैं 25 में करूंगा तो 650, 25 का 26 में करूंगा तो 650 आ जाएगा, ये मुझे पता है, लेकिन मेरे जानने से फ़र्क नहीं पड़ता। ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, तो जैसे मैंने ये रफ वर्क किया है तो एक दो रफ वर्क और करूंगा, फिर हम आसानी से उन्हें कर पाएंगे। 5 का 5 में किया तो 25, 25 का 26 में किया तो 650 होता है। बट ये 650 भी कैसे आया इसको भी समझो। ठीक है, मैं फिर से रफ वर्क बता रहा हूं, इस रफ वर्क को मैं हटा रहा हूं जो पहले नोट किया था। देखो 25 का मल्टीप्लाई आपको करना है 26 में, तो आप क्या करोगे, 25 25 प्लस 1, मन में सोचना है कि 26 को 25 प्लस 1 में स्प्लिट करना है, ये हो जाएगा 25 का स्क्वायर प्लस 25। देखो वही आ गया, पहले क्या था इस वाले क्वेश्चन में 15 का स्क्वायर प्लस 15 था, यहाँ क्या हो गया 25 का स्क्वायर प्लस 25 हो गया, होता है 625 प्लस 25 कितना हो गया 650, वही हो गया। अब आ जाते हैं इसके पास में, तो 5 का स्क्वायर कितना होता है भाई 25, और 19 का मल्टीप्लाई जब 20 में करोगे तो ये तो सीधे सीधे हो जाएगा 380। बात समझ में आई ना? अच्छा, अगर मैं बात करता हूं इस वाले की तो 5 का तो कितना हो गया 25, बात समझ में आई। 11 का करना है मुझे 12 में, तो 11 का स्क्वायर 121 प्लस 11 132, 5 में तो 25, 30 का 31 में करना है तो 30 का स्क्वायर कितना होता है 900, 30 और ऐड कर दोगे तो 930।
ये हो गया। तो अभी स्क्वायर के बाद में उसी से रिलेटेड एक Multiplication मैं आपके सामने बता रहा हूं। लिखा हुआ है कि ऐसी संख्याओं का गुणा जिनके इकाई के अंकों का योग 10 हो तथा अन्य अंक समान हो। अब पिछले वाले एग्जाम्पल से रिलेट करता हूं। पिछली बार मैंने क्या बताया था, एक एग्जाम्पल मैंने लिया था कि सपोज 135 का स्क्वायर, 135 का स्क्वायर। अब इसमें देखो, अब आप इसे स्क्वायर वाले में मत देखो, Multiplication में देखो ताकि आप बेहतर समझ पाओ। यहां अगर आप इसके यूनिट प्लेस का सम देखते हो तो ये कितना आ रहा है, 10 आ रहा है। यूनिट प्लेस का सम 10 है और यूनिट प्लेस का सम 10 है और बचे हुए डिजिट समान है ना, बचे हुए डिजिट समान है, उसी के तरीके से सॉल्व होगा। इसका 5 में किया 25, 13 का 14 में करोगे 182 आएगा, सबको पता है। 182 मैंने लिख दिया, लेकिन अभी कुछ बच्चों को जो डाउट था रफ वर्क में एक बार और देख लो। देखो मैं पहले भी बताया है, इसमें फिर से बता रहा हूं कि 13 का आप 14 में करोगे तो 13 को आप 14 को प्लस ये लिख सकते हो, 13 का स्क्वायर, ये 13 का 13 में मल्टीप्लाई का मतलब 13 का स्क्वायर हो गया प्लस ये 13 हो गया, यानी 13 का स्क्वायर कितना हो गया 169, 13 उसमें ऐड करो। अब आप पहले ना जब आपको दिक्कत आए, मैंने लिख दिया है 182, अगर आपको दिक्कत आए तो पहले 3 ऐड करो, 72 हो जाएगा, ठीक है। अब 72 में आप 10 ऐड कर दो, 82 कितना हो गया 182। मतलब आप मेंटली सोचने का खुद प्रयास करो, ठीक है ना, खुद प्रयास करो, आप खुद करना घर पे, आप अपना कमेंट में मुझे बताना। मैं ये चीज़ हटा के जैसे 15 का 16 में क्या आएगा, 17 का 18 में क्या आएगा, 19 का 20 में क्या आएगा, ये Multiplication आप मुझे कमेंट में करके बताओगे, ठीक है, ओके। चलिए नेक्स्ट, इसी से रिलेटेड और देखिए, आइए। अब Multiplication में क्या है ना, नंबर कोई भी हो सकते हैं ये, लेकिन यूनिट डिजिट क्या होना चाहिए, सम 10 रहना चाहिए। अब हमने 1 और 2 ले लिया तो वो सिंपल सी बात है, वो मल्टीप्लाई 18 में होगा, ठीक है ना। 8 का 2 में किया, जैसे पहले किया था ऐसे ही अब करेंगे। 8 का 2 में किया 16, याद रही 2 डिजिट में लिख रहे हैं और लिख दिया। 1 का एक ज़्यादा में करो, 2 में करोगे तो 2 में करोगे तो कितना हो जाएगा 2, यही आंसर हो जाएगा। अगर आप 43 का 47 में करते हो तो अचानक याद आना चाहिए कि अरे भाई यूनिट डिजिट तो का सम तो 10 आ रहा है, रेस्ट डिजिट मेरे क्या है, सेम है। तो 7 का 3 में किया तो कितना आया, 21, 2 डिजिट में है लिख दिया। 4 का 5 में करो कितना हुआ, 20। ठीक है, इसके बाद में मैं करता हूं, थोड़े से बड़े नंबर की बात कर लेते हैं, जैसे 309 का मल्टीप्लाई अगर मुझे 301 में करना है तो आई 1 का 9 में करोगे तो केवल 9 आता है। याद रहे कि मुझे 2 डिजिट में लिखना है। ठीक है, इसके बाद में 30 का स्क्वायर प्लस 30, 30 का स्क्वायर कितना हो गया, 900, और 900 में 30 जोड़ दिया तो 930। ठीक है, अब आप कुछ ऐसा ही कर सकते हो। कुछ अगर मैं आपसे ये कहने लग जाऊं कि सब मुझे तो ये निकालना है, आप देख रहे हो ना यूनिट डिजिट का सम सेम है और बचे हुए अंक क्या है हमारे, सॉरी यूनिट डिजिट का सम क्या है, 10 है, बचे हुए अंक सेम है। 7 का 3 में किया 21 आ गया, लिख दिया। अब आप सोच रहे होगे कि सर 45 का कैसे करें, भाई आगे क्या हुआ इस चीज को आप भूल जाओ। ठीक है, आपको क्या याद रखना है, आपको याद रखना है कि 45 एक स्क्वायर वाली टर्म बन गई, मतलब हर बार अपना दिमाग चलाओ। 40, अब यहां से ये भूल जाओ तो 45 का आप कैसे करोगे, 45 का 46 में करना। इसके लिए अगर आपको पता है ना कि 45 का स्क्वायर करेंगे प्लस 45 ऐड करेंगे, तो 45 का स्क्वायर करने का मतलब क्या है, 45 का मल्टीप्लाई 46 में, यही तो था ना मतलब। 45 का स्क्वायर प्लस के 45, अरे बात क्लियर हुई ना। तो सिंपल सी बात है, 45 का स्क्वायर अभी आपको 5 वाली ट्रिक से पता है ना, 5 वाली से क्या हो जाएगा, 25 प्लस 4 का 5 में किया तो 20, 45 आपने ऐड किया, 45 ऐड किया तो ये कितना आ गया, 2070। आगे हमने ये 21 है ही, तो ये कितना हो गया, 207021। ठीक है, इसके बाद में मैं एक एग्जांपल छोटे-छोटे और ले लेता हूं। 84 का 86 में आपको अगर सपोज करना है तो 86 में करोगे तो छह चौके चौबीस, आठ का नौ में किया 72। ठीक है, और एक दो एग्जांपल और देख लेते हैं। यहां आप देखोगे 99 का 91 में कर रहे हो, यूनिट डिजिट का सम 10 है, रेस्ट डिजिट सेम है, 9 का 1 में किया तो 0 9 आएगा, और 9 का 10 में किया तो कितना आ जाएगा, 9 धाम 90। यही आंसर है आपका। ठीक है, ओके।